जैस्री करश्न मित्रों मित्रों आज आपको हम बताने जा रहे हैं देनिक राशी फल दिनांक 24 नमबर 2021 बूदवार के दिन का तो आज के देनिक राशी फल के अनुसार आज शुब गरहर नक्षत्रों के प्रभाव से वह भगवान गणिजी की करपा से आज बारा में से पांच राशी वालों को आर्थिक लाप के योग हैं तो इन पांच राशीयों में आज हैं मेश, मिथुन, सिम्व, कन्या और धनुराशी वाले लोग वहीं अन्य राशीयों के लिए आज का दिन सामाने रहेगा तो मित्रो आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल एश्टरो गुरुजी में यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ये दिन नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकान को अवश्य दबाएं जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे आप नित्तिका राशी फल नई नई ग्यानवर धक जानकारियां हमारे चैनल से प्राप्त करती रहें तो आज कारती कमास कुरुषन पक्ष की पंचिमी तिथी है बूधवार का दिन है आज दिन की सुरवात पुनर वसु नक्षत्र से होगी और मिथुन राशी में चंद्रमा का संचरन होगा आज सुर्योदई प्राता काल 6.50 मिनिट पर होगा और सुर्यास तसाम के 5.24 मिनिट पर होगा आज राहुकाल दोपहर 12.00 मिनिट से आरंब हो करके दोपहर 1.26 मिनिट तक राहुकाल रहेगा तो आज राहुकाल के दोरान आप कोई भी शुब मांगलिक वा नया कारिय आरंब नहीं करें किसी भी नई वस्तु की खरीदारी करने से भी बचें और आज दिसा सोल रहेगा उत्तर दिसा में तो आज के दिन आप उत्तर दिसा की और मुख करके कोई भी शुब मांगलिक वा नया कारिय आरंब नहीं करें उत्तर दिसा की यात्रा से भी आप बचें तो आप जानी अपनी जन्म राशी के अनुसार आज आपके भग्य के सितारे क्या बोलते हैं और आज के दिन आपको क्या खास उपाई करना चाहिए जिससे की दिन आपका शुब रहे और कारे छेतर में भी आपको सफलता मिले तो मेश राशी से आरंब करते हैं मेश राशी वालों को आज शुब परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं मेश राशी वालों के लिए आज का दिन उत्तम फलदाई रहेगा काम पूरे होने के बाद रिलेक्स महसूस कर पाएंगे आपको किसी मामले में बड़ा निर्णे लेना पड़ सकता है इस रासी के कारोबारियों को किसी से जरूरी मुलाकात करना पड़ सकती है धन के मामले में स्थिती आपकी बहतर रहेगी समाज में भी आपका मान सम्मान बढ़ेगा आपका स्वास्थ भी आज बहतर रहेगा तो आज आपका भाग्यशाली अंकनों है शुब रंग आपका हरा रंग है हरे रंग का प्रयोग कारी छेत्र में आज अधिक सदिकाप करेंगे तो आपको विशेश लापकी प्राप्ती होगी तो आज सभी प्रकार के विग्न संकट वाधाओं से मुक्ती पाने के लिए आपका विशेश उपा इस प्रकार से है प्रातह का लिश्नान करने के पश्चाद भगवान गणेज जी रिद्धी सिद्धी का सरद्धा पुर्वक पूजन करें भगवान गणेज जी के मंदिर में हरे मुंग का दान करें और 21 दूरवा अरपन करें बेट करके ओम वक्र तुंडाई नमा इस महा मंतर का यथा शक्ती जाप करें तो इसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुब होग सफलता दायक आज रहेगा अगली राशी है वरशब वरशब राशी वालों को आज शुब परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि वरशब राशी वालों के लिए आज का दिन सांदार रहेगा आपके सारे कारे मन के मताबिक पूरे होंगे आप बच्चों के साथ खुशी के पल व्यतीत कर पाएंगे परिवारिक रिष्टे भी आपके मजबूत रहेंगे इस रासी के जो लोग इंजिनियर आदी हैं उनके लिए दिन काफी शुब फलदाई है और आज आपको किसी अच्छी कमपनी से जाप के अवसर मिल पाएंगे आपका दामपत्य जीवन भी सुखद रहेगा कारी छेतर में अधिकारी वर्ग का सहयोग आपको मिलेगा जिससे आप अच्छी सफलता प्राप्त कर लेंगे व्यापरी वर्ग के लिए आज का दिन काफी फाइदे मन रहेगा तो आज आर्थी ग्रूप से भी दिन बहतर है और स्वास्ति की द्रश्टी से भी उत्तम है तो आज आपका भागिशा लियंक चार है शुब रंग आपका सफेद रंग है सफेद रंग का प्रियोकारी छेत्र में आज अधिक सदिकाप करेंगे तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी तो आज सभी प्रकार के विग्न संकट बादाओं से मुक्ती पाने के लिए आपका विशेश उपाई इस प्रकार से है कि प्रातहकाल इस्नान करने के पश्चात भगवान गणेज जी के मंदिर में जाएं गणेज जी और रिद्धी सिद्धी का पूजन करें भगवान गणेज जी को मोदक का भोगरपन करें ग्याराह दुरवांकुर चड़ावें और बेट करके ओम स्री गवरी सुताई नमा इस महामंत्र का यथा शक्ती जाब करें तो इसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुब हो वा सफलता दायक आज रहेगा अगली राशी है मिथुन मिथुन राशी वालों को आज शुब परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज का दिन मिथुन राशी वालों के लिए बढ़िया रहने वाला है आप जिस किसी भी कारी को करना चाहेंगे वे काम आसानी से पूरे होंगे आप किसी मित्र की मदद से किसी कारी में सफलता प्राप्त कर लेंगे आप किसी काम के लिए योजना बना सकते हैं किसी नए काम की सुरवात करने के लिए दिन ठीक है और आप दूसरों के सामने अपनी बात को खुल करके व्यक्त कर सकते हैं संतान की ओर से आपको गर्व की अनुभूती होगी और समाज में भी आपको मान प्रतिष्ठा की प्राप्ती होगी तो आज आर्थिक पक्षाप का मध्यम है स्वास्त की दृष्टी से दिन उत्तम है तो आज आपका भाग्यशाली अंकछे है शुबरंग आपका लालरंग है लालरंग का प्रयोकारी छेत्र में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी तो आज सबी प्रकार के विग्ण संकटेवं बाधाओं से मुक्ती पाने के लिए आपका विशेश उपाए इस प्रकार से है प्रातहका लिश्नान करने के पश्चात भगवान गणेजी के मंदिर में शुद्ध घी का दिया जलावी भगवान गणेजी को सिंदूर का चोला आरपन करें केसरिया वस्त्र और लाल पुष्प की माला आरपन करें दुरवांकुर चड़ावे पंचे मेवा का भूगर पन करें और बेट करके ओम गमग आपके कुछ खास काम बनते बनते अटक भी सकते हैं कारोबार में उतार चड़ाव की इस्तिती का सामना करना पड़ेगा आपको कोई भी निर्णई करने से पहले बड़ों की राय अवश्य लेना चाहिए इससे आपको लावकी प्राप्ती होगी और आपको जिंदगी का को वीश्यों का आगमन होगा आपकी सभी परेशनिया वैसे दूर हो जाएगी तो आज आर्थिक पक्षा आपका सामान्य हैं स्वास्त की द्रष्टी से भी दिन सामान्य हैं तो आज आपका भागिशाली अंकशाथ हैं शुभ रंग आपका गुलावी रंग है गुलावी पुरा दिन आपके लिए शुभु परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं, कि आज का दिन आपके लिए सामान्य रहेगा, किसी काम से भागदोड अधिक हो सकती है, आपको संतान से सुख की प्राप्ति होगी, आपको अपने खरचों को लेकर सोच विचार ज़्यादा हो सकता है, अपने खरचों पर लगान अवश्च लगावे, आपको आसपास की हर चीज़ पर आज गोर करने की अवश्यक्ता है, कुछ लोग आपकी बातों से प्रभावित आज रहेंगे आपकी परिशानिया वैसे कम होगी तो आज आर्थिक पक्षा आपका बहतर है स्वास्तिकी द्रस्टी से दिन सामान्य है तो आज आपका भाग गिशाली अंक पांच है शुबरंग आपका केसरिया रंग है केसरिया रंग का प्रियोकारिचेत्र में आज अधिक इस सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी तो आज सभी प्रकार के विग्न संकट बादाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेश उपाई इस प्रकार से है प्राताहका लिष्णान करने के पस्चात भगवान गणेजी की मूर्तिया गंद पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें गुलाब का इत्र अरपन करें लाल पुष्प की माला और दुरवांकुर चड़ावें और मुदक का भोगरपन करें बेट करके ओम उमा पुत्राइनमा इस महा मंतर का अधिक से अधिक संख्या में जाप करें तो इसा करन से पूरा दिन आपके लिए शुब हो वा सफलता दायक आज रहेगा अगले राशी है कन्या कन्या राशी वालों को आज शुब परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज का दिन आपके लिए खुशियों से भरा रहेगा आपको कोई बड़ी खुश खबरी मिल पाएगी जिससे परिवार में खुशी का माहोल रहेगा किसी प्रिय मित्र से आपकी मुलाकात के योग हैं आपको नए इस्तरोत्रों से धन प्राप्ति के योग हैं आज घर परिवार का माहोल आपके लिए काफी अनुकोल रहेगा सेहत के मामले में चुस्त दुरुस्ता आप रहेग आपका केसरिया रंग हैं। आपके लिए शुब हो बस सफलता दायक आज रहेगा। आपके लिए शुब हो बस सफलता दायक आज रहेगा। रितूफल और पंचे मेवा का भोग लगावें। और दुरवांकुर और पान का बीड़ा चड़ा करके ओम विग्न हराइनमा इस महा मंतर का अधिक सफलता दायक आज रहेगा। अगली राशी है वरश्चिक। आपका मध्यम है स्वास्त की द्रश्टी से दिन उत्तम है तो आज आपका भाग्यशाली अंक दो है शुब रंग आपका बादामी रंग है। बादामी रंग का प्रियोक कारीछेत्र में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशिश लाप की प्राप्ती होगी। तो आज सभी प्रकार के विग्न संकड वाधाओं से मुक्ती पाने के लिए आपका विशिश उपा इस प्रकार से है कि प्रातह का लिश्नान करने के पश्चाद भगवान गणेजी को सिंदूर का चोला आरपन करें और केसरिया ध्वजा आरपन करें। अगली राशी है धनू धनू राशी वालों को आज शूब परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज का दिन आपके लिए फेवरेबल रहेगा आर्थिक पक्षे भी आपका मजबूत रहेगा जीवन सांती के साथ घुमने फिनने की प्लानिंग आप कर सकते हैं परिवार म किसी खास मामले पर बाच्चीत हो सकती हैं आपके सोचे हुए काम समय पर पूरे होंगे स्वास्थ एकदम बहतर आपका रहेगा दामपत्य जीवन में आज समरस्ता बनी रहेगी धन लाप के अवसर आपको प्राप्त होंगे तो आज आर्थिक पक्षा आपका मजबूत है स आज सभी प्रकार के विग्न संकट बादाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेशूपा इस प्रकार से हैं प्रातहकाल इसनान करने के पश्चात भगवान गणे जी और रिद्धी सिद्धी का पूजन करें भगवान गणे जी को लाल पुष्प की माला अरपन करें पान रितूफल अरपन करें आकड़े के पुष्प की माला भी अरपन करें और बेट करके विग्न हराइनमा इस महा मंतर का 108 बार सरद्धा पुरवक जाब करें तो इसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुब वह सफलता दायकाज रहेगा अगली राशी है मकर मकर राशी वालों को आज शुब परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज का दिन आपके लिए ठीक ठाक रहेगा पुरानी बातों को लेकर परेसान आप हो सकते हैं इसलिए तनाव मुक्त रहकर के काम करें कारे चेतर में काम को जल्द निप्टाने की कोशी साप कर सकते हैं जल्द पिता की सेहत भी अच्छी रहेगी आपका स्वास्त भी आज उत्तम रहेगा तो आज आर्थिक पक्ष भी आपका मजबूत है तो आज आपका भाग गिशाली अंक आठ है शुबरंग आपका नीला रंग है नीले रंग का प्रियोकारी छेत्र में आज अधिक सदिक आप गंद पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें रितूफल और गुड का निवेद्यार पन करें दुरवांकुर चड़ावें और बेट करके ओम एक दंताइनमा इस महा मंत्र का 108 बार सरद्धा पुर्वग जाब करें तो इसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुब क्षत से पूरा हो जाएगा माता-पिता का भी सहयोग आपको भरपूर मिलेगा माता-पिता के साथ धर्मे कि स्थल की यात्रा करना आपके लिए ठीक है उनके आशिर्वाश से आज आपको किसी खास काम में सहयोग मिल पाएगा किसी अपने से खुशखबरी मिलेगी और वि प्राप गिशाली अंक चार है शुब रंग आपका आस्मानी रंग है आस्मानी रंग का प्रयोग कारिछेत्र में आज अधिक सदिकाप करेंगे तो आपको विशेश लाप की प्रापती होगी तो आज सभी प्रकार के विग्न संकड बादाओं से मुक्ति पाने के लिए आपक प्रुफल मिठाई का भूगरपन करके दुरवांकुर चड़ावे और बेट करके ओम विग्नेश्वराइनम इस महामंत्र का 108 बार सरद्धा पुरवक जाब करें तो इसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुब हो बस अफलता दायकाज रहेगा अगली राशी है मीन मीन राशी वालों को आज शुब परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज का दिन आपके लिए आत्म विश्वास से भरा हुआ रहेगा आपके कुछ नए मित्र बन सकते हैं आपका सामाजिक दायरा बहुत बढ़ सकता है लोगों से भी आपको मदद मिलेगी व्यापार वेसे आपके कदम चुमेंगी तो आज आर्थिक पक्षाप का मजबूत है स्वास्त की द्रश्टी से दिन सामानने हैं तो आज आपका भाग्यशाली अंकछे हैं शुब रंग आपका पीला रंग हैं पीले रंग का प्रयोकारी छेत्र में आज अधिक सदिक आप करेंगे त स्रध्धा पुरवक पूजन करें गुलाब वचंदन का इत्र अरपन करें लाल पुष्पगी माला अरपन करें पान रितुफल अरपन करें भगवान गणीजी के मंदिर में अनाज का दान करें और बेट करके उम सिध्धी प्रदाय नमह इस महा मंतर का 108 बार स्रध्धा पसन आई होगी यदि आपको पसन आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक वशेर अवश्य करें धन्यवाद जैस्री करश्नमित्रों फिर मिलेंगे